नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि माई जियो एप्लीकेशन से ऑनलाइन शॉपिंग कैसे कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, आप भी जानना चाहते हैं कि माई जियो एप्लीकेशन से Online Order कैसे कर सकते हैं, तो गाइस आज के इस वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक पूरा देखना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना है। प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर प्ले स्टोर एप्लीकेशन ओपन हो चुकी है। और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको सर्च बार में सर्च करना है my Jio app. My Jio app search करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको माई जियो एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। तो गई जहाँ पर मैंने माई जियो एप्लीकेशन को पहले से ही डाउनलोड करके रखा है। इसके बाद गई जहाँ पर आपको इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर माई जियो एप्लीकेशन ओपन हो चुकी है। और गई जहाँ पर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप माई जियो एप्लीकेशन से ऑनलाइन शॉपिंग करना चाहते हैं तो गई जहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको शॉपिंग के ऑप्शन पर क्लिक करना है। शॉपिंग के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर लोडिंग हो रहा है। और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको शॉपिंग की कैटेगरी में यहाँ पर आपको अलग अलग कई सारी कैटेगरी देखने को मिल जाती है। शॉपिंग के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको कैटेगरी के ऑप्शन पर क्लिक करना है। कैटेगरी के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको माई जियो एप्लीकेशन में अलग अलग कई सारी कैटेगरी देखने को मिल जाती है। यहाँ से आप जिस भी कैटेगरी के प्रोडक्ट को ऑर्डर करना चाहते हैं उस कैटेगरी को यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। तो गाइस यहाँ पर मैं फैशन की कैटेगरी को सेलेक्ट करता हूँ। फैशन की कैटेगरी को सेलेक्ट करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको अलग अलग कई सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो गई यहाँ पर मैं मेन के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। मेन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको अलग अलग कई सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो गई यहाँ पर मैं वेस्टर्न वेयर के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। वेस्टर्न वेयर के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर लोडिंग हो रहा है। और गई जहाँ पर आपको वेस्टर्न वेयर के कई सारे प्रोडक्ट देखने को मिल जाएंगे। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे की ओर आना है। और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको कई सारे प्रोडक्ट देखने को मिल जाते हैं। यहाँ से आप जिस भी प्रोडक्ट को ऑर्डर करना चाहते हैं उस प्रोडक्ट को यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। तो गई जहाँ पर मैं इस प्रोडक्ट को ऑर्डर करके आपको दिखा देता हूँ। तो गई जहाँ पर मैं इस प्रोडक्ट को सेलेक्ट करता हूँ, इस प्रोडक्ट को सेलेक्ट करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको प्रोडक्ट के अलग अलग फ़ोटो देखने को मिल जाएंगे। तो गई जहाँ पर आपको स्वैप करना है और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको फ़ोटो देखने को मिल जाते हैं।
इसके बाद गई जहाँ पर आपको कलर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गई जहाँ पर आप किस कलर को सेलेक्ट करना चाहते हैं उस कलर को सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद गई जहाँ पर आपको प्रोडक्ट का टोटल अमाउंट देखने को मिल जाता है। इसके बाद गई जहाँ पर आपको साइज़ को सेलेक्ट करना है। साइज़ को सेलेक्ट करने के बाद गई जहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे की ओर आना है और गई जहाँ पर आपको एड्रेस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको डिलीवरी एड्रेस को फिल करना है। तो गई जहाँ पर मैंने डिलीवरी एड्रेस को पहले से ही फिल करके रखा है। अगर आप एडिट करना चाहते हैं तो गई जहाँ पर आपको एडिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद गई जहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको ऐड टू कार्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। ऐड टू कार्ट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर प्रोडक्ट कार्ट में ऐड हो चुका है। तो गई जहाँ पर आपको ऊपर के और बैक के ऑप्शन पर क्लिक करना है। बैक के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपने जो भी प्रोडक्ट सेलेक्ट किया है वो बैग में ऐड हो चुका है। तो गई जहाँ पर लोडिंग हो रहा है और गई जहाँ पर आपको कुछ टाइम के लिए वेट करना है। वेट करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपने जो भी प्रोडक्ट सेलेक्ट किया है वो बैग में ऐड हो चुका है। इसके बाद गई जहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको प्रोडक्ट का टोटल अमाउंट देखने को मिल जाता है, जिसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको डिस्काउंट भी देखने को मिल जाता है और गई जहाँ पर आपको टोटल अमाउंट देखने को मिल जाता है। इसके बाद गई जहाँ पर आपको प्लेस ऑर्डर के ऑप्शन पर क्लिक करना है। प्लेस ऑर्डर के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर लोडिंग हो रहा है और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ऑर्डर की पूरी डिटेल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। इसके बाद गई जहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको एड्रेस का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गई जहाँ पर आपको डिलीवरी एड्रेस को चेक करना है। इसके बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको प्रोडक्ट का टोटल अमाउंट देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको टोटल अमाउंट को चेक करना है। इसके बाद गई जहाँ पर आपको मेक पेमेंट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। मेक पेमेंट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको पेमेंट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप किस माध्यम से पेमेंट करना चाहते हैं वो अलग-अलग ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो गई जहाँ पर आपको यूपीआई का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, क्रेडिट डेबिट एटीएम कार्ड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, नेट बैंकिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, वॉलेट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और गई जहां पर आपको कैश ऑन डिलीवरी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गई जहां पर मैं कैश ऑन डिलीवरी को सेलेक्ट करता हूं। कैश ऑन डिलीवरी को सेलेक्ट करने के बाद गई जहां पर आपको प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहां पर आप देख सकते हैं यहां पर माई जियो एप्लीकेशन पर ऑर्डर बुक हो चुका है। तो गई जहां पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप इजी तरीके से माई जियो एप्लीकेशन से ऑर्डर बुक कर सकते हैं।